स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आजकल जो मौसम है उसके अनुसार आप हर व्यक्ति को Cold, Fever, गले में खराश, गले में दर्द होना, इस तरह की समस्याएं देखी जा रही है और इसके बहुत ही ज़्यादा पेशेंट हॉस्पिटल में आ रहे हैं। और यदि आप मेडिकल स्टोर पर हैं तो आपको भी ये पेशेंट आए होंगे और यदि आप पेशेंट हैं तो आपने भी फील किया होगा कि आजकल के दिनों में ये समस्या ज़्यादा हो रही है। तो इस समस्या को ठीक करने के लिए किस प्रकार का ट्रीटमेंट डॉक्टर द्वारा अभी दिया जा रहा है जिसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। साथ ही कोई प्रेग्नेंट वुमन है उसको अगर ये समस्या हो गई है तो उसको क्या ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, तो इन सभी बातों को ही इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें जिससे कि Cold, Fever तथा जो गले में खराश हो रही है इसको ठीक करने के इलाज के बारे में आपको जानकारी मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट Mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। जब भी मौसम थोड़ा बहुत परिवर्तित होता है या गर्म से ठंडा माहौल होता है तो उस समय हमें जुकाम लगना बिल्कुल ही आम बात है। साथ ही किसी किसी व्यक्ति को एलर्जी के कारण, ठंडी हवा से एलर्जी होने के कारण जुकाम लग जाता है और जुकाम लगने के बाद कुछ व्यक्तियों में गले में दर्द होना, गले में खराश आना, खांसी आना और अभी के दिनों में बुखार आना जैसी समस्या देखी गई है। तो इसमें जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो किस किस प्रकार की दवाइयाँ दी जाती जिससे कि पूरी तरह से इसको ठीक किया जाता है। तो अभी जो दवाइयाँ दी जा रही है उसमें टोटली चार से पाँच तरह की दवाइयाँ दी जाती है, उसे हम अलग अलग तरह से जान लेते हैं। सबसे पहले जो दवा दी जाएगी वो होती एंटी Cold टेबलेट। इसमें पैरासीटामोल, फिनाइलएफ्रिन तथा स्यूडोएफेड्रिन, इन तीनों का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें जो ब्रांड है अलग अलग हो सकती है। सामान्य तौर पर जो पॉपुलर ब्रांड है वो विकोरिल है, सिनारेस्ट है, यह पॉपुलर हो सकता है। इसके अलावा दूसरी ब्रांड भी आपको मिल जाए, लेकिन इस कॉम्बिनेशन की जो टेबलेट है वह दी जा रही है। इसके अलावा जो दूसरी टेबलेट है वह डॉक्टर की चॉइस के अकॉर्डिंग एक पेन किलर तथा जो एंटीपायरेटिक है इसका कॉम्बिनेशन दिया जा रहा है। इसमें सबसे ज़्यादा जो चलन में है वो है एसिक्लोफिनेक तथा पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन की टेबलेट। इसमें एसिक्लोफिनेक 100 मिलीग्राम तथा पैरासीटामोल 325 मिलीग्राम होता है और इसकी जो सबसे पॉपुलर ब्रांड है वो है जीरोडोल पी टेबलेट, इसका प्रयोग लेते हैं। तीसरी जो दवा है वो एंटीबायोटिक दवा है। इसमें आप सभी इसको भली भांति जानते हैं जिसका नाम है एजिथ्रोमाइसिन 500 मिलीग्राम की टेबलेट। यह टेबलेट एजी नाम से तथा एजिथ्राल नाम से आपको कहीं पे मिल जाएगी। इस टेबलेट का प्रयोग मुख्य रूप से जो गले के इन्फेक्शन होते हैं उसको ठीक करने के लिए लिया जाता है। और यदि कोई व्यक्ति है जिसको एजिथ्रोमाइसिन से एलर्जी है या सेंसिटिविटी है वह नहीं ले पा रहा हो तो उसे सेफिक्सिम टेबलेट 200 मिलीग्राम की दी जाती है या सेफुरोक्सिम 250 मिलीग्राम की टेबलेट दी जाती है। इन सभी का ऑलमोस्ट एक जैसा ही रिजल्ट हाल ही के दिनों में मिल रहा है। चौथी दवा है वह है कफ सिरप। ज़्यादातर जो कफ है अभी ड्राई कफ आ रहा है, सूखी खांसी, तो इसमें क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट तथा डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन इन दोनों का कॉम्पोजिशन की सिरप दी जा रही है। इसकी पॉपुलर ब्रांड नेम है कोडी स्टार डीएक्स सिरप, जेडेक्स सिरप या कोरेक्स डी एक्स, ये इसके पॉपुलर ब्रांड नेम है। तो ये तीन से चार अलग अलग दवाइयाँ दी जा रही है। तो इन दवाइयों को कैसे दिया जाता है इसको भी हम जान लेते हैं। जो एंटी Cold टेबलेट जिसके बारे में हमने शुरुआत में जाना था, इसे दिन में तीन बार एक एक गोली लेने की सलाह दी जाती है। साथ ही जो एसिक्लोफिनेक पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन की टेबलेट है, इसे नॉर्मल बुखार तथा दर्द है बॉडी में तो सुबह तथा शाम लेने की सलाह दी जाती है। और ज़्यादा अगर समस्या हो रही है, बुखार बहुत ज़्यादा छोड़ नहीं रहा हो, तो इसे भी दिन में तीन बार दिया जाता है। अब यहाँ पे एक सवाल आपके दिमाग में आ सकता है कि सर एंटी Cold टेब में भी पैरासीटामोल है और जो एसिक्लोपेरा है इसमें भी पैरासीटामोल है, तो पैरासीटामोल की ओवरडोज नहीं हो जाए? तो एंटीकोल्ड में जो पैरासीटामोल होता है वो 325 मिलीग्राम रहता है। साथ ही एसिक्लोपेरा टेबलेट में भी जो पैरासीटामोल है ये 325 मिलीग्राम होता है। तो टोटल 650 मिलीग्राम ही पैरासीटामोल बॉडी में एक टाइम पहुंचता है, जो कि इसकी डोज है। दिन में तीन बार देने पर भी ये 1900 मिलीग्राम के लगभग बॉडी में पहुंचेगा, बिल्कुल ही सेफ है, इसे दिन में तीन बार तक भी लिया जा सकता है। और जो एजिथ्रोमाइसिन टेबलेट है इसे दिन में एक बार दी जाती है। कुछ डॉक्टर तो इसको खाने के आधे घंटे पहले लेने की सलाह देते हैं और कुछ डॉक्टर खाने के बाद में लेने की सलाह देते हैं। इसे दोनों ही समय में लिया जा सकता है। और यदि किसी को एजिथ्रोमाइसिन नहीं लेनी हो तो सिफिक्सिम 200 मिलीग्राम की टेबलेट या सेफुरोक्सिम, इन दोनों में से कोई एक टेबलेट सुबह तथा शाम दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है। और जो कोडिस्टार तथा कोरेक्स डी एक सिरप थी जो खांसी को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है, सूखी खांसी के प्रयोग लाई जाती है, इसको 10-10 एम एल दिन में तीन बार दिया जाता है। और कोई व्यक्ति है जिसको सूखी खांसी नहीं है, खांसी के साथ में बलगम भी आ रहा है, फ्लेगम आ रहा है, तो उसको कफ एक्सपेक्टोरेंट दिया जाएगा, जिससे कि जो छाती में कफ जमा हो बाहर निकाला जा सके। उसमें टर्बुटालिन, गुआफेंसिन तथा एम्ब्रोक्सोल इसका कंपोजिशन होता है। इसकी अगर ब्रांड की बात करें तो ग्रीन लीचस बी एम, एस्कोरिल एस, ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है, इसको आप ले सकते हैं, जो कि दी जाती है कफ एक्सपेक्टोरेंट के रूप में कफ को बाहर निकालने के लिए। तो इसे भी दिन में तीन बार एक एक चम्मच लेने की सलाह दी जाती है। लेकिन जब आप एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप ले रहे हो तो उस समय एक समस्या सामान्यतः देखने के लिए मिलती है, तो व्यक्ति की जो हार्ट बीट है वो बढ़ने लग जाती है, उसको घबराहट होती है, पसीना भी उसे आने लगता है। तो उससे आप घबराएं नहीं, अगर ये ज़्यादा समस्या हो रही है तो सिरप को लेना बंद करें, और थोड़ी बहुत समस्या हो रही है तो आप इसको लेते रहें, एक दो दिन लेने के बाद नॉर्मल हो जाती है। तो इस तरह से इसकी डोज दी जाती है। और जो इसका ड्यूरेशन रहता है, Cold में जब भी फीवर में जब भी दवा दी जाएगी उसका जो सामान्य ड्यूरेशन रहेगा वो पाँच दिन ही रहता है। पाँच दिन से लगाकर सात दिन में अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, इससे ज़्यादा इसे नहीं दिया जाता अगर ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है। फिर अपने डॉक्टर से फिर से मिल ले आप, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। और यदि कोई प्रेग्नेंट वुमन है, उसको ये सभी समस्या हो रही तो उसको क्या ट्रीटमेंट दिया जाएगा? तो pregnancy में कोशिश की जाती है जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, पहले महीने से लगाकर तीसरे महीने में बिल्कुल ही कम medicine दी जाती, दवा नहीं दी जाती, क्योंकि बच्चों को नुकसान कर सकती। और उसके बाद जो सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर उसमें जो दवा दी जाती उसको हम जान लेते हैं। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सिर्फ पैरासीटामोल दी जाएगी, ज़्यादा आवश्यकता है तो साथ में सिट्रिजिन या लिवोसिट्रिजिन दी जाती है, वो भी लो डोज में लिमिटेड टाइम के लिए। और जो थर्ड ट्राइमेस्टर तथा सेकंड ट्राइमेस्टर में दवा दी जाती है उसको हम जान लेते हैं।
उसमें एंटी Cold टेबलेट जिसके बारे में हमने जाना था उसे दिन में दो बार दिया जा सकता है। किसी किसी मरीज को आधी आधी टेबलेट दिन में तीन बार दी जाती है। साथ में पैरासीटामोल दी जा सकती है, कोई प्रकार की समस्या नहीं। वो जो कफ सिरप है जिसको हमने जाना था कोरेक्स डी एस या कोडिस्टार डी एक्स, इसे भी दिया जा सकता है, लेकिन इसे तीन दिन तक ही देना चाहिए या जब भी खांसी और बुखार आना बंद हो जाए इसको तुरंत बंद कर देना होता है, जिससे कि किसी प्रकार की समस्या नहीं हो। और बाकी मेरी एडवाइस है, प्रेगनेंसी में अगर किसी प्रकार की समस्या हो तो बिना डॉक्टर की सलाह किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी मैंने अभी को जो Cold fever तथा गले में खराश चल रही है इसका ट्रीटमेंट बताया है। उम्मीद करता हूँ अच्छी जानकारी मिलने के साथ वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया या ऐसे ही वीडियो आप और देखना चाहते हो तो चैनल को subscribe करें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाए, कोई वीडियो आपसे नहीं चूके। आप थे अपने दोस्त Mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.